नमस्कार, this is G S Tripathi, welcome to the Bharat Stance. क्या आप भारत के उन ऑपरेशंस के बारे में जानते हैं जिन्होंने भारत को एक नई दिशा दी? भारत सरकार द्वारा आज़ादी से लेकर अब तक चलाए गए इन ऑपरेशंस के बदौलत ही आज भारत एक ग्लोबल प्लेयर बन के उभरा है। आज हम इन्हीं ऑपरेशंस के बारे में एक एक करके जानेंगे। आज़ादी के बाद भारत सरकार ने जो सबसे पहला ऑपरेशन लॉन्च किया वो था ऑपरेशन बाइसन। मई 1948 में इस ऑपरेशन को भारतीय सेना ने पाकिस्तानी सेना के कब्जे से जोजिला पास को छुड़ाने के लिए किया था। इसीलिए इस ऑपरेशन को बैटल ऑफ जोजिला भी कहा जाता है। अपनी हिमालयन ज्योग्राफी के कारण यहाँ कोई भी ऑपरेशन करना कितना कठिन था, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि 1 नवंबर को जाकर भारतीय सेना को जोजिला पास का कंट्रोल मिल पाया था। इसी ऑपरेशन के अंडर इंडियन आर्मी ने अप्रैल 1948 में पाकिस्तानी रेबल्स के कंट्रोल से कश्मीर और जम्मू के राजौरी को आजाद कराया था। इसे ही हम फर्स्ट इंडिया पाकिस्तान वॉर के नाम से जानते हैं। इसके बाद आता है ऑपरेशन पोलो, आजाद भारत का सबसे बोल्ड और ब्रेव ऑपरेशन। आजादी के बाद जब हैदराबाद के निजाम ने यह घोषित किया कि वो स्वतंत्र राष्ट्र बनाना चाहता है, क्योंकि वो भारत या पाकिस्तान किसी के साथ नहीं जाना चाहता, तब भारत के महान गृह मंत्री सरदार पटेल जी ने ये डिसाइड किया कि हैदराबाद को बाई फोर्स भारत में इंटीग्रेट किया जाएगा। जिसके बाद भारतीय फोर्सेज ने 13 सितंबर 1948 को ऑपरेशन पोलो लॉन्च किया और मात्र 5 दिन में ही हैदराबाद के निजाम से सरेंडर करवा लिया, जिससे हैदराबाद भारत का एक अभिन्न अंग बना। ये भारत का पहला मेजर ऑपरेशन था जिसमें भारत सरकार और भारतीय फोर्सेज के बीच एक बेहतरीन कोऑर्डिनेशन देखने को मिला। अगर सरदार पटेल ने हैदराबाद एनेक्सेशन का ये बोल्ड डिसीजन नहीं लिया होता तो आज भारत कुछ ऐसा दिखता जिसके बीचों बीच आपको एक अलग देश दिखाई देता। आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कि आपको अभी कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा होता। सरदार पटेल ने अगर ऐसे 565 प्रिंसली स्टेट्स को नहीं मिलाया होता तो आज जो भारत आप देख रहे हैं वो एक दूसरा अफ्रीका होता जिसमें सभी देश बस आपस में लड़ रहे होते। इसीलिए सरदार पटेल का योगदान इस देश को बनाने में सबसे बड़ा है। वो सच में वर्तमान भारत के निर्माण करता है। भारतीय सेनाओं के द्वारा किए जाने वाले अगले ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन विजय। आजादी के 14 वर्ष बाद भी गोवा, दमन और दीव पुर्तगालियों के कब्जे में थे। इन्हीं को आजाद कराने के लिए इस ऑपरेशन को चलाया गया था। ये भारत का आजादी के बाद पहला ऑपरेशन था जिसमें आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों ने एक साथ मिलकर किसी ऑपरेशन को सक्सेसफुली एग्जीक्यूट किया था। इस ऑपरेशन को लिबरेशन ऑफ गोवा भी कहा जाता है। अब अगर हम बात करें 1965 इंडिया पाकिस्तान वॉर की, तो अगस्त 1965 में पाकिस्तान ने भारत के जम्मू कश्मीर को कैप्चर करने के उद्देश्य से ऑपरेशन गिब्राल्टर लॉन्च किया था।
जिसके जवाब में भारत ने कश्मीर वैली में और ज्यादा ट्रूप्स को डिप्लॉय कर दिया, जिसके बाद 1 सितंबर 1965 को पाकिस्तान ने एक और ऑपरेशन लॉन्च किया जिसका नाम था ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम। इसके जवाब में भारत सरकार ने वो किया जिसने सभी को सरप्राइज कर दिया। भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी ने भारतीय सेना को पंजाब का इंटरनेशनल बॉर्डर ओपन करने का ऑर्डर दिया, जिसका परिणाम ये हुआ कि भारतीय सेना लाहौर तक पहुंच गई, जिसकी ये आइकॉनिक पिक्चर आप अभी अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये लाहौर का एक पुलिस स्टेशन है जिसके बाहर भारतीय सेना खड़ी हुई है। इसके अतिरिक्त भारतीय सेना ने पाकिस्तानी टैंकों को भी कैप्चर किया था, जिस पर खड़े हुए शास्त्री जी की ये बड़ी फेमस पिक्चर है। फिर अर्ली सेवेंटीज में भारत सरकार ने ऑपरेशन स्टीपल चेज को स्टार्ट किया, जिसका शुरुआती टारगेट तो सिर्फ नक्सल को एलिमिनेट करना था, जो कि उस समय बंगाल के आसपास के एरियाज में फैले हुए थे। लेकिन धीरे-धीरे बढ़ते समय के साथ इस ऑपरेशन का परिणाम 1971 इंडिया पाकिस्तान वॉर तक पहुंच गया, जिसे बांग्लादेश लिबरेशन वॉर के नाम से भी जाना जाता है। वर्ल्ड वॉर सेकेंड के बाद ये विश्व का दूसरा ऐसा युद्ध था जिसमें किसी देश की आर्मी के तिरानवे हजार सैनिकों ने एक साथ सरेंडर किया हो। ये उसी समय की बड़ी फेमस पिक्चर है जिसमें Pakistani general Niazi instrument of surrender पर साइन कर रहे हैं। उस समय भारतीय आर्मी की कमान सैम मानेकशॉ के हाथ में थी। वहीं इंदिरा गांधी उस समय भारत की प्रधानमंत्री थीं। 1971 इंडिया पाकिस्तान वॉर के समय ही भारतीय नेवी ने भी एक ऑफेंसिव ऑपरेशन को लॉन्च किया था, जिसे ऑपरेशन ट्राइडेंट के नाम से जाना जाता है। ये पूरे इंडो पैसिफिक रीजन में पहला ऐसा ऑपरेशन था जिसमें किसी एंटी शिप मिसाइल का यूज किया गया हो। इस ऑपरेशन में इंडियन नेवी ने पाकिस्तान के कराची में ऑफेंसिव ऑपरेशंस किए थे, जिसमें इंडियन नेवी को तो कोई लॉस नहीं हुआ था, लेकिन पाकिस्तान को भारी नुकसान हुआ था। पाकिस्तानी नेवी ने अपना एक माइन स्वीपर, दो डिस्ट्रॉयर और एक कार्गो वेसल को खो दिया था। इंडियन नेवी ने इस ऑपरेशन को 4 दिसंबर की रात में किया था। यही कारण है कि भारत 4 दिसंबर को अपना नेवी डे मनाता है। ऑपरेशन ट्राइडेंट के 3 दिन बाद 8-9 दिसंबर की रात को इंडियन नेवी ने कराची पर एक दूसरा अटैक किया था, जिसे ऑपरेशन पाइथन कहा जाता है। इस ऑपरेशन में भी भारतीय नेवी को कोई लॉस नहीं हुआ था, लेकिन पाकिस्तानी नेवी ने अपना एक फ्लीट टैंकर पीएनएस डका को खो दिया था, जिसे अमेरिका ने पाकिस्तान को दिया था। इसके अतिरिक्त पाकिस्तान का केमारी ऑयल स्टोरेज और दो फॉरेन शिप्स भी इसी अटैक में बर्बाद हो गए थे। इसी युद्ध के समय इंडियन एयरफोर्स ने ईस्ट पाकिस्तान में 9 और 12 दिसंबर को एयर स्ट्राइक्स किए थे, जिसे ऑपरेशन कैक्टस लिली कहा जाता है। ये पूरा ऑपरेशन इसलिए किया गया था जिससे इंडियन नेवी मेघना रिवर को पार करके ढाका पहुंच सके।
इसीलिए इस ऑपरेशन को मेघना हेली ब्रिज के नाम से भी जाना जाता है। 1971 युद्ध के तीन वर्ष बाद ही भारत को यह बात बड़ी अच्छी तरह समझ आ गई कि एक देश के लिए न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का होना कितना जरूरी होता है। इसीलिए भारत ने 18 मई 1974 को पोखरन में अपना पहला न्यूक्लियर टेस्ट किया। ये पूरा टेस्ट आर्मी की देखरेख में हुआ और इसका नाम स्माइलिंग बुद्धा रखा गया। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के अकॉर्डिंग इसे पोखरन वन भी कहा जाता है। ये उसी समय की पिक्चर है। इस टेस्ट के बाद हमारे पास न्यूक्लियर बनाने की टेक्नोलॉजी आ गई थी, लेकिन अभी भी इसको वेपनाइज किया जाना बाकी था। इसके बाद आता है वर्ष 1975, जब भारत को एक और राज्य मिला। 10 अप्रैल 1975 को सिक्किम भारत का एक राज्य बन गया। इसके रेफरेंडम में साठ हजार से ज्यादा लोगों ने इस मर्जर का सपोर्ट किया, जबकि सिर्फ चौदह सौ छियानवे लोगों ने इसके अगेंस्ट वोट किया था। 22 अप्रैल 1975 को सिक्किम भारत का 22वां राज्य बना था। फिर अप्रैल 1984 में इंडियन आर्मी ने इंडियन एयरफोर्स की मदद से दुनिया की सबसे ऊंची बैटलफील्ड सियाचिन ग्लेशियर को कैप्चर करने के लिए एक ऑपरेशन किया था, जिसका नाम था ऑपरेशन मेघदूत। सियाचिन ग्लेशियर मिलने के बाद भारतीय सेना को पाकिस्तान के ऊपर एक स्ट्रेटेजिक एज मिल गया, क्योंकि यहां बैठकर भारतीय सेना पाकिस्तान की सेना पर बड़ी आसानी से नजर रख सकती है। 1984 में किए गए इसके बाद के ऑपरेशंस भारत के लिए कुछ अच्छे नहीं रहे। जब पंजाब में खालिस्तानी आतंकवाद बहुत ज्यादा बढ़ गया था, तब उस समय की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने खालिस्तानी आतंकवादी भिंडरावाले को पकड़ने के लिए गोल्डन टेम्पल में आर्मी को भेज दिया था। इस ऑपरेशन का कोड नेम था ऑपरेशन ब्लू स्टार। 1984 में ही इंदिरा गांधी ने पंजाब में पब्लिक प्रोटेस्ट को दबाने के लिए ऑपरेशन वुड रोज चलाया था। यह भी एक मिलिट्री ऑपरेशन ही था। इन दोनों ऑपरेशंस के बाद भी जब पंजाब में मिलिटेंसी समाप्त नहीं हुई तो भारत सरकार ने एक और ऑपरेशन लॉन्च किया, जिसका नाम था ऑपरेशन ब्लैक थंडर वन। इस ऑपरेशन को एनएसजी ने नंगे पैर और सिर को ढक कर किया था, जिससे सिख लोगों की भावनाओं का सम्मान हो सके। इस ऑपरेशन के अतिरिक्त 1987 में ऑपरेशन ब्लैक थंडर 2 को भी किया गया था। ये वो दौर था जब भारत के डिसीजंस अच्छे साबित नहीं हुए। भारत सरकार ने अक्टूबर 1987 में एक ऑपरेशन लॉन्च किया, जिसका नाम था ऑपरेशन पवन। ये ऑपरेशन भारत का श्रीलंका में चल रहे सिविल वॉर में डायरेक्ट इंटरवेंशन था, जिसके एक तरफ श्रीलंका गवर्नमेंट थी तो दूसरी तरफ प्रभाकरन के नेतृत्व वाली एलटीटीई।
भारत सरकार ने इस ऑपरेशन के under Indian peace keeping force को श्रीलंका के जाफना को एलटीटीई के कब्जे से मुक्त कराने के लिए भेजा था, जो इंडियन पीस कीपिंग फोर्स ने किया तो, लेकिन इसकी कीमत बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि इस ऑपरेशन में 214 भारतीय सैनिकों ने अपनी जान गंवाई और प्रभाकरन का भी कोई बहुत ज़्यादा नुकसान इससे हो नहीं पाया। इसीलिए भारत के उस समय के प्रधानमंत्री राजीव गांधी का क्रिटिसिज्म भी होता है। राजीव गांधी के लिए पर्सनली भी ये ऑपरेशन सही नहीं रहा, क्योंकि उनके द्वारा चलाए गए इस ऑपरेशन से नाराज एलटीटीई या तमिल टाइगर्स ने 21 मई 1991 को उनकी हत्या कर दी थी। और अब बात करते हैं भारत के अगले फॉरेन मिलिट्री ऑपरेशन की। 1988 में लंकन मिलिटेंट्स द्वारा समर्थित अब्दुल्ला ने जब मालदीव की सरकार के अगेंस्ट बगावत कर दिया तो मालदीव की सरकार ने भारत से मदद मांगी, जिसके बाद 3 नवंबर 1988 को भारत सरकार ने एक ट्राई सर्विस ऑपरेशन लॉन्च किया, जिसका उद्देश्य था मालदीव के इन मिलिटेंट ग्रुप्स को समाप्त करना, जिसे भारतीय सेनाओं ने बखूबी अंजाम दिया। इंडियन एयरफोर्स के I L seventy six aircraft से पैराट्रूपर सीधा मालदीव एयरपोर्ट पर उतरे और वहां से बोट से माले पहुंचकर मालदीव के इस पॉलिटिकल क्राइसिस को समाप्त कर दिया। अब बात करते हैं भारत के उस ऑपरेशन की जिसने भारत को विश्व की उन सेलेक्टेड कंट्रीज की लिस्ट में ला दिया जिनके पास न्यूक्लियर बम हो। ऑपरेशन शक्ति के अंडर भारत ने 11 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को पूरी दुनिया, स्पेशली अमेरिका को सरप्राइज करते हुए अपना पहला न्यूक्लियर बम बनाने की टेक्नोलॉजी को राजस्थान के पोखरण में टेस्ट किया। इसके दो दिन बाद 13 मई को दो और न्यूक्लियर फिजन का टेस्ट करते ही उस समय के भारत के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने भारत को एक न्यूक्लियर स्टेट डिक्लेयर कर दिया। ये उसी समय की पिक्चर है जिसमें आप अटल जी के साथ डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को भी देख सकते हैं, जिनके निर्देशन में ये पूरा टेस्ट कंप्लीट हुआ था। इस टेस्ट की अपनी एक स्टोरी है कि कैसे भारत ने अमेरिका की नाक के नीचे ये टेस्ट कर लिया और अमेरिका को इसकी भनक तक नहीं लगी। कभी इसकी एक सेपरेट डिटेल वीडियो लेकर के आऊंगा। भारत के इस न्यूक्लियर टेस्ट के मात्र 15 दिन बाद ही पाकिस्तान ने भी न्यूक्लियर टेस्ट कर लिया, जो बहुत सारे प्रश्न खड़े करता है। इस टेस्ट के कारण पाकिस्तान को यह लगने लगा कि वो अब कुछ भी कर सकता है और इसीलिए वर्ष 1999 में सर्दियों के समाप्त होते होते भारत को यह पता चला कि पाकिस्तानी सेना ने कारगिल पर कब्जा कर लिया है। इसीलिए मई के अंत में भारत की तीनों सेनाओं ने अलग-अलग ऑपरेशंस के जरिए काउंटर अटैक किया। सबसे पहले अगर आर्मी की बात करें तो आर्मी के ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन विजय। यहां आप ध्यान दीजिएगा कि गोवा लिबरेशन वॉर का नाम भी ऑपरेशन विजय ही था। इस मैप के थ्रू आप देख सकते हैं कि कारगिल की ये लड़ाई कितनी खतरनाक रही होगी, लेकिन भारतीय सेना को शायद खतरों से खेलने में ही मजा आता है।
तभी तो कैप्टन विक्रम बत्रा जैसे बलिदानियों ने इस देश के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दे दिया। इसके अतिरिक्त कारगिल वॉर की ये कुछ आइकॉनिक इमेजेस हैं जिनको हमें कभी भी भूलना नहीं चाहिए। अब बात करते हैं कारगिल वॉर में इंडियन एयरफोर्स के रोल की। तो पाकिस्तानी सेना को पुश बैक देना और इंडियन आर्मी को एयर सपोर्ट प्रोवाइड करना ही इंडियन एयरफोर्स का मेन एम था। 1971 वार के बाद पहला ऐसा मौका था जब भारत ने एयरफोर्स को जम्मू और कश्मीर रीजन में वाइडली यूज किया था। इसी पूरे ऑपरेशन को ऑपरेशन सफेद सागर कहा जाता है। वहीं नेवी ने भी कारगिल वॉर में इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। इसके लिए इंडियन नेवी ने ऑपरेशन तलवार को लॉन्च किया था, जिसका उद्देश्य पाकिस्तान के सभी ट्रेड चैनल्स को ब्लॉक करना था, जिससे पाकिस्तान वीक हो जाए। इसके लिए इंडियन नेवी ने अरेबियन सी को न सिर्फ ब्लॉक कर दिया था, बल्कि वहां एक ड्रिल भी किया था। आप सोच रहे होंगे कि इंडियन नेवी ने 1971 वॉर की तरह पाकिस्तान को सीधा अटैक क्यों नहीं कर दिया? तो इसका जवाब है कि इस समय तक भारत और पाकिस्तान दोनों के पास न्यूक्लियर बम्स आ चुके थे, जिससे वॉर के एक्सलेट हो जाने का खतरा था। कारगिल वॉर के दो वर्षों बाद ही भारत और पाकिस्तान की सेनाएं एक बार फिर आमने सामने आ गई थीं। मैं बात कर रहा हूं ऑपरेशन पराक्रम की, जब भारतीय संसद पर हमले के बाद उस समय की भारत सरकार ने इस ऑपरेशन के अंडर पांच लाख सोल्जर्स को पाकिस्तान बॉर्डर पर खड़ा कर दिया था, लेकिन 10 महीने की बैक चैनल डिप्लोमेसी ने इस युद्ध को टाल दिया था। इसके बाद भारत को वो ऑपरेशन करना पड़ा जिसको करने की कभी जरूरत पड़नी ही नहीं चाहिए थी, और उस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन ब्लैक टोर्नेडो। 26 नवंबर 2008 को पाकिस्तानी आतंकवादियों ने हमेशा चलती रहने वाली मुंबई को रोक दिया था। CSMT, hotel Taj, Nariman point, hotel Trident जैसे जगहों पर एक साथ हमले हुए, जिसमें 200 से ज्यादा लोगों ने अपनी जान गंवाई और लगभग 300 लोग बुरी तरह से घायल हुए। मुझे बहुत अच्छी तरह याद है कि उस समय लगातार चार दिन हमारे यहाँ टीवी बंद नहीं हुई थी। इन चार दिनों तक चले ऑपरेशन में भारत ने मेजर संदीप उन्नीकृष्णन जैसे वीर सपूतों को खो दिया। भारत सरकार ने पाकिस्तान को हजारों सबूत दिए, लेकिन हुआ कुछ नहीं। इसीलिए आपको नहीं लगता कि भारत सरकार को उस समय पाकिस्तान पर कोई ना कोई ऑफेंसिव ऑपरेशन करना चाहिए था? मैं कभी-कभी सोचता हूं कि उस समय अगर एनएसजी नहीं होती तो मुंबई का क्या होता। खैर, इससे आगे बढ़ते हैं और आते हैं 2014 में, जब इंडियन एयरफोर्स और इंडियन नेवी ने मलेशिया की हेल्प की थी। मलेशिया का एक पैसेंजर एयरक्राफ्ट मिसिंग था। इसी को ढूंढने के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन सर्चलाइट को लॉन्च किया था। इसमें आईएएफ और इंडियन नेवी ने पोर्ट ब्लेयर से लेकर मलक्का स्ट्रेट तक के सभी एरिया को सर्च किया था। इसके बाद 1 अप्रैल 2015 को इंडियन आर्म्ड फोर्सेज ने यमन क्राइसिस के दौरान वहां फंसे भारतीयों को निकालने के लिए एक ऑपरेशन चलाया था जिसका नाम था ऑपरेशन राहत। इस पूरे ऑपरेशन में 4640 भारतीयों के साथ साथ 41 देशों के 960 विदेशियों को भी भारतीय वायुसेना और नेवी ने यमन से बाहर निकाला था। फिर इसी अप्रैल में ही जब 26 अप्रैल को नेपाल में भूकंप आया तो भारत सरकार ने आधे घंटे के अंदर ही नेपाल में राहत व बचाव कार्य को प्रारंभ कर दिया था। भारतीय सेना की गोरखा रेजिमेंट ने इसको प्रारंभ किया था और फिर इसमें इंडियन एयरफोर्स भी शामिल हो गई थी। इस पूरे ऑपरेशन को ऑपरेशन मैत्री के नाम से जाना जाता है। जून 2015 में म्यांमार के नागा मिलिटेंट्स ने भारतीय सेना के काफिले पर हमला कर दिया था, जिसमें 18 सैनिकों ने सर्वोच्च बलिदान दिया था, जिसके बाद इंडियन आर्मी के 70 कमांडोज ने म्यांमार में सर्जिकल स्ट्राइक करके 38 नागा मिलिटेंट्स को मार गिराया था। ये पहली बार था जब हमने सर्जिकल स्ट्राइक के बारे में सुना था। फिर जुलाई 2016 में इंडियन एयरफोर्स ने ऑपरेशन संकट मोचन लॉन्च किया था, जिसका टारगेट था कि सूडान सिविल वॉर 2016 के दौरान वहां फंसे भारतीय नागरिकों को बाहर निकालना। इसके लिए आईएएफ ने अपने सी सेवेंटीन ग्लोब मास्टर का यूज किया था। दिन था 18 सितंबर 2016, जब पाकिस्तानी आतंकवादियों ने इंडियन आर्मी के उरी कैंप पर हमला किया था, जिसमें 19 भारतीय सैनिकों ने सर्वोच्च बलिदान दिया था। इसी के कुछ ही दिनों बाद यानी 28 सितंबर 2016 की रात को भारतीय सेना ने वो किया जो इससे पहले कभी नहीं हुआ था। इंडियन आर्मी के कमांडोज ने एलओसी को पार करके पीओके में स्थित जैश ए मोहम्मद के टेरर कैंप्स को तबाह कर दिया, जिसमें 50 से 70 आतंकवादी मारे गए। इंडियन आर्मी की स्पेशल फोर्सेस इस ऑपरेशन को अंजाम देने के बाद 29 सितंबर 2016 की सुबह तक सुरक्षित वापस लौट आई थी। वैसे तो इस ऑपरेशन का कोई स्पेशल कोड नेम नहीं है, लेकिन इसे 2016 सर्जिकल स्ट्राइक के नाम से जाना जाता है। इसीलिए 28 सितंबर को सर्जिकल स्ट्राइक डे भी सेलिब्रेट किया जाता है। अब अगर हम भारत के अगले ऑपरेशन की बात करें तो 2017 में मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने रोहिंग्या रिफ्यूजी क्राइसिस से जूझ रहे बांग्लादेश की मदद करने के लिए ऑपरेशन इंसानियत को लॉन्च किया था। इसमें भारत सरकार ने बहुत सारी राहत एवं खाद्य सामग्री को बांग्लादेश तक पहुंचाया था। ये भारत की नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी का एक हिस्सा है। फिर जून 2018 में जब यमन में साइक्लोन आया, तब वहां के स्क्रोता आइलैंड पर 38 भारतीय फंस गए थे। तो उन भारतीयों को निकालने के लिए इंडियन नेवी ने ऑपरेशन निस्तार चलाया था। इंडियन नेवी ने इसके लिए आईएनएस सुनैना का यूज किया था। आपको एक फनी इंसिडेंट बताता हूँ। भारत सरकार के द्वारा लगातार किए जा रहे इन रेस्क्यू ऑपरेशंस के कारण उस समय की फॉरेन मिनिस्टर सुषमा स्वराज जी से किसी व्यक्ति ने मजाक में बोला कि मैं मार्स पर फंस गया हूं, मुझे बचा लीजिए। तब सुषमा जी ने ये ट्वीट किया था, even if you are stuck on the Mars, Indian embassy there will help you.
ये फनी होने के साथ साथ सुषमा जी का उनके काम के प्रति सिंसियरिटी को भी दिखाता है। आइए अब आगे बढ़ते हैं और अपने अगले ऑपरेशन पर आते हैं। 2018 में केरल में भयंकर बाढ़ आई थी, जिसमें लगभग 450 लोगों ने अपनी जान गंवा दी थी। इन्हीं लोगों की मदद करने के लिए इंडियन नेवी ने ऑपरेशन मदद को लॉन्च किया था। इंडियन नेवी उन पहले लोगों में थी जिन्होंने केरल में राहत व बचाव कार्य को स्टार्ट किया था। 14 फरवरी 2019 का वो दिन भारत के सबसे बुरे दिनों में से एक था, जब जैश ए मोहम्मद के आतंकवादियों ने सीआरपीएफ के एक काफिले पर हमला कर दिया, जिसमें 40 जवान वीरगति को प्राप्त हुए। इसी का बदला लेने के लिए इंडियन एयरफोर्स ने एक ऑपरेशन लॉन्च किया, जिसका नाम था ऑपरेशन बंदर। ऑपरेशन बंदर ही क्यों? क्योंकि जैसे हनुमान जी ने लंका में आग लगाई थी, ठीक वैसे ही इंडियन एयरफोर्स के 12 मिराज 2000 ने पाकिस्तान के बालाकोट में स्थित जैश ए मोहम्मद के ट्रेनिंग कैंप पर एयर स्ट्राइक करके लगभग 400 आतंकवादियों को मौत के घाट उतार दिया था। इस एयर स्ट्राइक के जवाब में पाकिस्तान ने ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट को लॉन्च किया था, जिसे काउंटर करते हुए विंग कमांडर अभिनंदन ने पाकिस्तानी एयरफोर्स के एक एफ सिक्सटीन को शूट डाउन कर दिया था, लेकिन उनका मिग 21 भी क्रैश होकर पाकिस्तान में गिर गया था, जिससे विंग कमांडर अभिनंदन को पाकिस्तान ने पकड़ लिया था। लेकिन पाकिस्तान ने अगले ही दिन उनको रिलीज भी कर दिया था। तब उस समय के पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने यह कहा था,
सॉरी, मैं एक चीज कहनी भूल गया एंड में हिंदुस्तान का पायलट हमने पकड़ा हुआ है। हम एज ए पीस जेस्चर हम उनको उसको कल रिहा करने लगे हैं हिंदुस्तान को वापस।
ये कोई पीस जेस्चर नहीं था, बल्कि भारत का पाकिस्तान पर प्रेशर ही इतना ज्यादा था कि उनको विंग कमांडर अभिनंदन को छोड़ना ही पड़ा, क्योंकि भारत ने एक फुल फ्लेज अटैक करने की तैयारी कर ली थी, जिसे बाद में पाकिस्तान के ही एक मिनिस्टर ने कंफर्म भी किया था।
और अभिनंदन की क्या बात करते हैं। मुझे याद है शाह महमूद कुरैशी साहब उस मीटिंग में थे जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने आने से इनकार कर दिया और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तशरीफ लाए। पैर कांप रहे थे, पसीने माथे पे थे और हमसे शाह महमूद साहब ने कहा, फॉरेन मिनिस्टर साहब ने, कि खुदा का वास्ता है अब इसको वापस जाने दें, क्योंकि 9 बजे रात को हिंदुस्तान पाकिस्तान पे अटैक कर रहा है।
सही कह रहे हैं ये, पैर तो कांप ही रहे थे। खैर चलिए अब भारत के अगले इंपॉर्टेंट ऑपरेशन के बारे में जानते हैं। 2019 में ही भारत ने ऑपरेशन शक्ति को लॉन्च किया था, जिसमें भारत ने अंतरिक्ष में अपनी ही एक सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय करके अपनी एंटी सैटेलाइट कैपेबिलिटी को शोकेस किया था। इस सक्सेसफुल टेस्ट के बाद भारत अमेरिका, रसिया और चाइना के बाद विश्व का चौथा देश बना था। इसके बाद आता है वर्ष 2020, जो अपने साथ साथ चाइना द्वारा दिए गए वुहान वायरस को भी ले आता है, जिससे पूरी दुनिया में लॉकडाउन लग जाता है और इसकी वजह से बहुत सारे भारतीय विदेशों में फंस जाते हैं, जिनको निकालने के लिए भारत सरकार ने समुद्र और वायु दोनों के रास्ते इवैक्यूएशन ऑपरेशन चलाया। तो समुद्र के रास्ते जिस ऑपरेशन के अंडर लोगों को भारत वापस लाया गया था, उसका नाम था ऑपरेशन समुद्र सेतु। इस ऑपरेशन के जरिए लगभग 4000 लोगों को भारत वापस लाया गया था। इसी ऑपरेशन के एयर वर्जन का नाम वंदे भारत मिशन था। ये विश्व का सबसे बड़ा इवैक्यूएशन मिशन था। इस मिशन में लगभग दो लाख बीस हजार फ्लाइट ऑपरेशंस के जरिए कुल बहत्तर लाख लोगों को सौ से ज्यादा देशों से वापस भारत लाया गया था, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है। इसी दौरान जब भारत में कोविड नाइन्टीन की सेकेंड वेव आई तो भारत में ऑक्सीजन की कमी पड़ गई थी, जिसे पूरा करने के लिए भारत सरकार ने दूसरे देशों से ऑक्सीजन कंटेनर्स मंगवाए थे। इसी ऑपरेशन को ऑपरेशन समुद्र सेतु सेकंड के नाम से जाना जाता है। लेकिन इसी कोविड नाइन्टीन के दौर में जब भारत ने अपनी वैक्सीन बना ली तो इसने न सिर्फ भारतवासियों को वैक्सीन लगवाया, बल्कि विश्व के 96 देशों को भी वैक्सीन के लगभग 17 करोड़ डोजेस भेजा। इसी ऑपरेशन का नाम वैक्सीन मैत्री है। भारत के इस ऑपरेशन की दूसरे देश अभी भी प्रशंसा करते हैं। ये आप गुयाना के प्रेसिडेंट मोहम्मद इरफान अली से सुन सकते हैं।
Prime Minister Sri Narendra Modi, we owe you a debt of gratitude. When the world locked its borders and globalization failed, you showed the world that globalization can still succeed and there is still love when the hardest of times hit us. When the world could not find vaccine and you faced the challenge of the COVID-19 pandemic, you showed the world what real love and hope is when you shared vaccine with the rest of the world.
फिर 2022 में जब रसिया यूक्रेन वॉर स्टार्ट हो गई तो उस समय लगभग तेईस हजार भारतीय मेडिकल स्टूडेंट्स यूक्रेन में मौजूद थे। इसीलिए उनको वहां से निकालने के लिए भारत सरकार ने एक और इवैक्यूएशन मिशन स्टार्ट किया, जिसका नाम रखा गया ऑपरेशन गंगा। ऑपरेशन गंगा भी आजाद भारत के सबसे बड़े इवैक्यूएशन मिशंस में से एक है। इस मिशन के बाद अब अगर हम अभी की बात करें तो अभी कुछ ही दिनों पहले सीरिया और टर्की में भयंकर भूकंप आया था। ऐसी परिस्थिति में भारत उन चुनिंदा कंट्रीज में से एक था जिन्होंने टर्की और सीरिया की हेल्प की थी।
भारत ने एक प्रॉपर मेडिकल स्टाफ के साथ साथ ambulances, stretchers, x ray machines Turkey को भेजी थी, जिसके बाद टर्की से ऐसी इमेजेस निकल के बाहर आईं जिसमें टर्की के आम लोग इंडियन आर्मी के डॉक्टर्स और स्टाफ को गले लगा रहे हैं, सल्यूट कर रहे हैं। इस पूरे ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन दोस्त। तो ये रहे भारत के अभी तक के सभी मेजर ऑपरेशंस जिन्होंने भारत को ग्लोबली एक अलग पहचान दी है। लेकिन मैं आपसे जरूर जानना चाहूंगा कि आपके अनुसार भारत सरकार के किस ऑपरेशन ने भारत पर सबसे ज्यादा इंपैक्ट डाला है। Feel free to comment. Keep watching for more such videos.